Hello guys, welcome to Pivot Education Unit. I am Saurabh, your instructor for basic computer course. आज हम इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स में लेक्चर सेवन यानी TYPES OF PRINTERS के बारे में बात करेंगे। जैसे कि जब हमने आउटपुट डिवाइसेस के बारे में बात की थी तो हमने उस सेक्शन में भी PRINTERS को मीन्स थोड़ा सा हमने डिस्कस किया था। सिमिलरली आज जो हमारे पास टॉपिक रहेगा वहाँ पास PRINTERS रहेगा, मीन्स टाइप ऑफ PRINTER हमारे पास कौन कौन से होते हैं। जैसे कि हमारे बेसिकली दो टाइप्स के PRINTERS होते हैं, impact printers and non impact printers, right. आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। आज हमारा पूरा पूरा लेक्चर इसी पे बेस्ड रहेगा, राइट। सबसे पहले हम शुरू करते हैं। हम देखते हैं हमारे पास PRINTER किस किस तरह के होते हैं। अगर हम बेसिकली TYPES OF PRINTER की बात करें, PRINTERS हमारे पास दो तरह के होते हैं, impact printer and non impact printers. अगर इम्पैक्ट PRINTER की बात करें, इम्पैक्ट PRINTER बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, character printers and line printers. Character printers हमारे पास वो PRINTERS होते हैं जो कि सिंगल सिंगल कैरेक्टर को प्रिंट करेगा, जैसे कि A character, B character, C character. उसके जो हमारे पास एग्जांपल्स हैं, daisy wheel printers and dot matrix printer. अगर हम लाइन PRINTER के बारे में बात करें, लाइन PRINTERS हमारे पास वो PRINTERS होते हैं जो कि एक टाइम पे एक लाइन को कम्प्लीटली प्रिंट करने में सक्षम होते हैं। जैसे कि मेरे पास इसमें कौन कौन से PRINTERS हैं, drum printer and chain printers. इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे अभी क्या क्या होते हैं ये। नॉन इम्पैक्ट PRINTERS के बारे में अगर हम बात करें, नॉन इम्पैक्ट PRINTERS में हमारे पास जो मीन्स हमारे पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ पे काम करते हैं, जिसमें हमारे पास जो एग्जांपल्स हैं inkjet printers, laser printers, thermal printers and last one is plotters, right. सबसे पहले हम आज के लेक्चर में स्टार्ट करते हैं इम्पैक्ट PRINTERS हमारे पास क्या होते हैं। मीन्स हम इम्पैक्ट PRINTERS पे जाने से पहले हम सबसे पहले ये देखना चाहेंगे कि हमारे पास इम्पैक्ट का मतलब क्या हो गया। मीन्स यहाँ पे इम्पैक्ट का मतलब क्या है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप अपने घर में सपोज़ किसी भी वॉल पे किसी कील को आप लगाना चाहते हो, राइट, तो मीन्स इन शॉर्ट एक कील होगी जहाँ पे एक उसका पॉइंटिंग सरफेस होगा और एक पीछे जहाँ से आप उस कील पे किसी चीज़ से हिट करोगे। मीन्स बेसिकली हम कील पे किसी हैमर से ही हिट करते हैं, राइट। आप सपोज़ इस हैमर से इस कील पे आप हिट करते हो तो नॉर्मली जहाँ पे भी वॉल पे आपने प्लेस की है तो वहाँ पे एक इम्पैक्ट बनेगा, एक प्रभाव बनेगा, जहाँ पे अगर कील सपोज़ पॉइंटेड है तो एक छोटा सा पॉइंट वहाँ पे बन के आ जाएगा। अगर कील सपोज़ मेरे पास थोड़ी सी हैवी होती है, मोटी होती है, तो वहाँ पे उतना ही हमारे पास एक इम्पैक्ट आएगा। सिमिलरली अगर मैं इस कील को यहाँ से रिप्लेस करके इस टाइप से एक सेक्शन लूँ जहाँ पे हमारे पास एक कैरेक्टर हो ए, ए बना हो, राइट, और मैं फिर इस पे हिट कराऊँ तो मीन्स ऑब्वियसली आप समझ गए होंगे कि इस बार इस बार हमारे पास क्या होगा, जो भी सरफेस होगा, सपोज वॉल है, पेपर है या कुछ भी चीज़ है, तो वहाँ पे डायरेक्टली ए प्रिंट हो जाएगा। मीन्स इसी टाइप के PRINTERS को हम क्या बोलते हैं, इम्पैक्ट PRINTERS।
राइट। सबसे पहले हम इम्पैक्ट Printer की डेफिनेशन में बात करते हैं। मीन्स इम्पैक्ट Printer क्या है? It is a type of printer that works by direct contact of a ink ribbon with paper. Means paper का जब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हमारे पास एक इंक रिबन के साथ होता है, नॉर्मली एक रिबन होगा जिसमें हमारे पास इंक रहेगी, मीन्स जो भी हमारे पास पेपर पर प्रिंटिंग होगी वो इस इंक रिबन के थ्रू ही होगी। अभी हम बताते हैं इंक रिबन कैसे होता है। This printers are typically loud, means जो इम्पैक्ट टाइप के PRINTERS होते थे, मीन्स चल आज के डेट में भी चलते हैं ये, ये थोड़े से नॉइजी होते हैं, मीन्स ये आवाज़ थोड़ा ज़्यादा करते हैं। But remain in use today because of their unique ability to function with multi part form. Means आज की डेट में भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा अदर Printer से अलग डिफरेंट वे में काम करता है। And impact printer has mechanism resembling those of a typewriter. Means ये Printer जो हमारे पास होते हैं वो बेसिकली टाइपराइटर की तरह दिखते हैं। जिसके हमारे पास टाइपराइटर ऑलरेडी पहले मीन्स अगर आप कोर्ट में जाते हो तो आज के डेट में डेट में भी बहुत सारे कोर्ट्स में हम टाइपराइटर का इस्तेमाल देख सकते हैं। जैसे कि हमारे पास जो एफिडेविट्स बनते हैं या रेंट एग्रीमेंट्स बनते हैं, मैक्सिमम हमारे पास जो एफिडेविट्स बनते हैं वो हमारे टाइपराइटर में ही होते हैं। अगर हम टाइपराइटर की बात करें, सपोज़ यहाँ पे हमारे पास एक कैरेक्टर ए है, एक कैरेक्टर जे है, एक कैरेक्टर के है, एक कैरेक्टर आई है। मीन सपोज़ मैं अगर इस ए पे हिट करता हूँ, अगर सपोज़ मैं इस ए पे हिट कर रहा हूँ तो मीन्स मेरे पेज पे वो प्रिंट होगा कैसे, राइट। मीन्स यहाँ से एक पेज होगा, राइट, तो ये प्रिंट कैसे होगा? मीन्स नॉर्मली अगर हम इस ए के पीछे की बैकग्राउंड देखते हैं तो मीन्स इसके अंदर हमारे पास कुछ इस टाइप से ये पिन हेड्स लगी होती हैं। सपोज़ अगर मुझे यहाँ पे इस यू को प्रिंट कराना है तो मैं वहाँ से मीन्स टाइपराइटर के यू को हिट करूँगा तो ये वाला जो यहाँ पे यू, यू एम्ब्रोस है ये डायरेक्टली जाके हमारे पेपर पे हिट करेगा, तो मीन्स वहाँ पे हमारा यू प्रिंट हो जाएगा। इसी मैकेनिज़्म पे हमारे पास इम्पैक्ट PRINTERS का यूज़ बना है। आई थिंक आपको समझ आया होगा। इम्पैक्ट PRINTERS के अगर हम हिंदी में पढ़ते हैं, इम्पैक्ट PRINTERS वे Printer होते हैं जो अपना प्रभाव मीन्स इम्पैक्ट छोड़ते हैं। जैसे टाइपराइटर प्रिंटिंग की यह विधि टाइपराइटर की विधि के समान होती है। मीन्स जैसे कि हमारे पास जो टाइपराइटर PRINTERS होते हैं, सिमिलरली इम्पैक्ट PRINTERS उसी मीन्स उसी बेसिस पे काम करते हैं जैसे कि हमारा एक टाइपराइटर काम करता है। जिसके धातु का एक हैमर या प्रिंटेड, मीन जैसे कि हैमर हमारे पास क्या हो गया, जैसे कि ऑलरेडी मैं बता रहा हूँ, हमारे पास जहाँ पे यू एम्बोस था, अगर मैं टाइपराइटर पे यू को प्रेस करता हूँ तो मीन्स वो डायरेक्टली अंदर का जो पिन हेड होगा, मीन्स आपको सारी चीज़ें बताऊँगा क्या होती है, पिन हेड डायरेक्टली हमारे पास पेज पे जाके हिट करता है, जिससे कि हमारा पेज पे प्रिंटिंग आती है।
जो कागज़ व रिबन से टकराता है। मीन्स एक कागज़ होगा, कोई भी हमारे पास पेज होगा, पेज से पहले हमारे पास रिबन होगा, मीन्स रिबन डायरेक्टली पेज पे जाके लगेगा, तो मीन्स वहाँ पे एक जो भी हम कैरेक्टर अंकित करना चाहते हैं, कैरेक्टर प्रिंट करना चाहते हैं, तो डायरेक्टली वो उस पेज पे जाके प्रिंट हो जाएगा, राइट। अगर हम इम्पैक्ट PRINTERS की बात करें तो इसमें सबसे पहली कैटेगरी हमारे पास कौन सी है, dot matrix printers. Means dot matrix printer की अगर हम बात करें, जैसे फॉर एग्जांपल आप BANK में जाते हो तो BANK में आज की डेट में भी हमारे पास DOT MATRIX PRINTER का इस्तेमाल होता है। जैसे कि सपोज़ आप कोई चेक बनवाते हो या आप कोई ड्राफ्ट बनाते हो या हमारे पास कोई स्टेटमेंट निकलती है BANK की या आप अपनी पासबुक की एंट्री करवाते हो, तो वो भी सारा का सारा DOT MATRIX PRINTER पे ही निर्भर है। अगर हम DOT MATRIX PRINTER की डेफिनेशन पे थोड़ा सा बात करते हैं, this type of printer that produces characters और इलस्ट्रेशंस। मीन्स ये जो PRINTERS होंगे ये कैरेक्टर को प्रिंट करते हैं या कैरेक्टर से मिले जुले एक किसी इलस्ट्रेशन को प्रिंट कर सकते हैं। By striking pins, mean same mechanism पे काम करे काम करेगा जैसे मैंने इम्पैक्ट PRINTER में आपको बताया। मीन्स बाय स्ट्राइकिंग पिन्स को हिट करेगा against an ink ribbon. Means एक इंक रिबन होगा उसके अगेंस्ट पे, सपोज एक ये मेरे पास इंक रिबन है, यहाँ पे मेरे पास कुछ पिन है, राइट। मीन्स डायरेक्टली क्या होगा, ये पिन सपोज मेरे पास यहाँ पे पेज है, ये डायरेक्टली पिन हमारा एक हिट करेगा, जहाँ पे भी हिट करेगा इस पेज पे एक वहाँ पे मार्क आ जाएगा, right. Closely space dots in the appropriate space. Mean जो भी हमारे पास सपोज मैं अपना नाम प्रिंट करना चाहता हूँ तो डॉट मैट्रिक्स के बेसिस पे जो मेरा नाम प्रिंट होगा वो कुछ इस टाइप से प्रिंट होगा। सपोज अगर हमने किया, मीन्स वो क्लोजली थोड़े से डॉट्स रहेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा प्रिंट होता है। मीन्स इस टाइप से नॉर्मली कुछ प्रिंट होगा, मीन्स डॉटेड वे में हमारे पास हर एक चीज़ प्रिंट रहेगी। अगर हम देखते हैं जो हमारे पास DOT MATRIX PRINTER होते हैं वो कुछ इस टाइप के दिखते हैं। ये हेड, इसको हम बोलते हैं pin head basically, right, pin head जो हमारे पास पेज पे, मीन्स ये मेरे पास पेज है, मीन्स यहाँ से हिट करेगी एक pin directly dot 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 की फॉर्म पे, जो कि हमारे पास बीच में रिबन होगा। मीन्स आपको अगर ये दिख रहा होगा दिस दिस पार्ट, इसको हम एक रिबन है जिसको हम इंक में डुबोते हैं, राइट, और डायरेक्टली यहाँ से जब हिट करेगा तो इस इंक रिबन के थ्रू वहाँ पे हमारे पास प्रिंटिंग स्टार्ट हो जाएगी। यह हेड इस डायरेक्शन से लेके इस डायरेक्शन तक घूम सकता है, मीन्स यहाँ से यहाँ पे भी जाएगा या यहाँ से यहाँ पे भी जाएगा, जहाँ जहाँ पे इसको प्रिंट करना होगा वो अपनी लोकेशन को उसी टाइप से चेंज करता रहेगा। जो हमारे पास इंक रिबन होता है वो कुछ इस टाइप का होता है। ये हेड मेरा इंक रिबन पे थोड़ा सा रिवॉल्व करता रहेगा, मीन्स इस पूरे के पूरे रिबन में मेरे पास इंक भरी रहती है, मीन्स जब तक जितनी इंक इसमें रहेगी उतना ही प्रिंट हमारे पास डार्क आएगा। जो हमारे पास इसमें DOT MATRIX PRINTER में, जैसे कि मैंने वो आपको बताया ऑलरेडी, जो प्रिंट आएगा वो कुछ डॉटेड फॉर्म में आएगा, means dot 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 हर एक चीज़ डॉट डॉट की फॉर्म में आएगी, कोई भी रेगुलर फॉर्म में नहीं आता, मीन्स हम सारी चीज़ें डॉट की फॉर्म में ही आती है। अगर हम देखते हैं कि DOT MATRIX PRINTER हमारे पास काम कैसे करता है, चलिए देखते हैं एक बार।
आई थिंक आपको समझ आएगा DOT MATRIX PRINTERS कैसे काम कर रहे हैं, राइट। अभी हम नेक्स्ट सेक्शन में मूव करते हैं जो हमारे पास है डेजी व्हील PRINTERS. मीन्स बेसिकली आज की डेट में डेजी व्हील PRINTERS का थोड़ा सा इस्तेमाल कम होता है क्योंकि ये डेप्रिकेट हो चुके हैं। मीन्स डेजी व्हील PRINTERS के बारे में फिर भी हम थोड़ा सा जान लेते हैं। डेजी व्हील PRINTERS क्या होते हैं? Daisy wheel printers can not print graphics, means ये ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकते, कोई इमेज को प्रिंट नहीं कर सकते, किसी की फ़ोटो प्रिंट नहीं कर सकते। And in general they are very noisy. Means ये सिंपल क्या करेंगे, करेक्टर्स को प्रिंट कर सकते हैं, जैसे कि किसी का नाम प्रिंट करना है, कोई बिलिंग प्रिंट करनी है, या सपोज़, uh, किसी का बुक प्रिंट करनी है, राइट। तो उस टाइप की चीज़ें सारी की सारी डेजी व्हील से हम प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन ग्राफिक्स को हम प्रिंट नहीं कर सकते। And in general they can not, means sorry and in general they are very noisy, means ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ करते हैं। And slow in printing, means normally दस से पंद्रह, सॉरी टेन से सेवेंटी फाइव करेक्टर एक सेकेंड में सिंपल प्रिंट करते हैं, जो कि बहुत स्लो है, राइट। अगर हम देखते हैं, जैसे कि हमने अभी टाइपराइटर के केस में देखा था कि एक हमारे पास सारे के सारे पिन्स हैं जिसमें कुछ ना कुछ लेटर्स एम्बोज्ड हैं। इसमें मेरे पास डेजी व्हील में एक गोल रहेगा, पूरी एक रिंग रहेगी जिसमें हर एक कैरेक्टर एम्बोज्ड रहेगा, या कैरेक्टर्स हमारे पास रिपीट भी कर सकता है, दैट डिपेंड्स, राइट। अगर हम बात करें जो हमारे पास डेजी व्हील से प्रिंट आता है वो हमारे पास डॉट DOT MATRIX PRINTER से थोड़ा सा गुड क्वालिटी में आता है, मीन्स अच्छे क्वालिटी में आता है, क्योंकि जो इसमें हमारे पास लेटर्स होते हैं वो डायरेक्टली एक पिन हेड से प्रिंट होते हैं, राइट। तो मीन्स हमारे पास जो इसका प्रिंट आएगा वो थोड़ा सा अच्छे फॉर्म में आता है। अगर हम डेजी व्हील PRINTERS के बारे में बात करें कि वो कैसे वर्क करते हैं, करते थे, तो हम एक बार देख लेते हैं इनको भी। आई थिंक आपको आइडिया हुआ होगा कि डेजी व्हील PRINTER कैसे हम अपने प्रिंटिंग को परफॉर्म कर रहा है। अब हम नेक्स्ट कैटेगरी देखते हैं इसमें, that is our chain printer.
चेन Printer, जैसे कि सपोज़ हम साइकिल चलाते हैं तो साइकिल में एक चेन रहती है हमारे पास, जैसे जैसे हम पैडलिंग करेंगे चेन हमारे रिवॉल्व करना शुरू करेगी। सिमिलरली हमारा चेन Printer भी कुछ इसी मैकेनिज्म पे हमारे पास बेस्ड है। हमारे पास क्या होगा, एक चेन होगी, राइट, जो कि हमारा रिवॉल्व करती रहेगी और हमारे पास दो रिबन्स होंगे यहाँ पे, मीन्स जहाँ पे हमारे पास इंक रहेगा और इस चेन में हर एक लेटर हमारे पास एम्बोस्ड रहेगा। मीन्स यहाँ पे एक लेटर होगा, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यू है, टी है, एस है, ए है, मीन्स हर एक सेक्शन पे हमारे पास कोई ना कोई लेटर होगा। एक पेज होगा जिसमें हमें प्रिंटिंग करनी है, तो पेज इस चेन पे यहाँ से यहाँ तक रिवॉल्व करेगा, राइट। जिस पे लेटर को जिस पोजीशन पे हमें प्रिंट करना है वो उस टाइम पे ही चेन उसको हिट करेगी, राइट। मीन्स यहाँ पे प्रिंट हमारे पास हैमर होगा, मीन्स जैसे जो भी हमें लेटर प्रिंट करना है तो मीन्स यहाँ से वो डायरेक्टली हिट करेगी, राइट। एक बार पढ़ लेते हैं इसके बारे में। A print element in the chain printer is a metallic band और chain containing a embossed character. Means एक चेन हमारे पास है जिसमें कुछ कैरेक्टर एम्बोस्ड है, मीन्स ये चेन यहाँ से इधर रिवॉल्व करेगी, मीन्स इस टाइप से हमारे पास इस तरफ आ रही है, इस तरफ आते आते मीन्स चेन कभी ना कभी यहाँ से आते आते इस प्रिंट हैमर के बेस पे, मीन्स इस प्रिंट हैमर के नीचे कभी ना कभी सपोज हम यू प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट हैमर के नीचे इस चेन में यू आएगा। जैसे ही यू आएगा तो प्रिंट हैमर डायरेक्टली उस पर हिट करेगा तो पेज पे वो जाके वहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। A complete chain consists of 5 sections. Each section consists of 48 characters. Means इसके अंदर हमारे पास पाँच पाँच सेक्शंस में डिवाइडेड रहता है और हर सेक्शन हमारे पास लगभग 48 कैरेक्टर को रखता है अपने पास। As the print chain rotates properly, timed print hammer strike the paper along with inked, uh, linked ribbon. Chain printer are one of the fastest impact printer that can produce up to 400 to 2500 character per second. Means in short, जैसे ये चेन मूव करेगी हमारे पास, तो अगर मुझे यू प्रिंट करना होगा तो उसी टाइम पे जब यू हमारे पास इस सेक्शन पे आएगा तो प्रिंट हैमर यहाँ पे हमारा हिट करेगा, जो कि बीच में हमारे पास यहाँ पे मीन्स यहाँ पे हमारे पास जो ब्लैक कलर का है ये मेरे पास रिबन होगा, या रिबन हमारे पास इस साइड भी रहता है, मीन्स ये पूरा पूरा रिवॉल्व करेगा, ऐसी एक पूरी पूरी शीट है हमारे पास रिबन की, मीन्स यहाँ से डायरेक्टली हिट करेगा। तो मीन्स यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा। सपोज मुझे यहाँ पे ए प्रिंट करना है, क्योंकि जो मेरे पास रिबन होगा वो यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा एक बैकग्राउंड में रिबन रहेगा। अगर जो प्रिंट हैमर होगा, अगर सपोज मैं यहाँ पे कुछ ए प्रिंट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे जाके वो हिट करेगा हमारे इस ए को। आई थिंक आपको थोड़ा सा आइडिया हुआ होगा कि प्रिंट हैमर हमारे पास किस टाइप का, sorry chain hammer, chain printer हमारे पास किस टाइप का होता है, प्रिंट हैमर हमारा कैसे काम करता है।
नेक्स्ट जो हमारे पास कैटेगरी है that is drum printer. Means drum printer आज की डेट में तो बहुत कम इस्तेमाल होते हैं, आई थिंक इस्तेमाल होते ही नहीं है, फिर भी हम इसके बारे में देख लेते हैं। An old line printer technology that used formed character images along a cylindrical drum. Means एक सिलेंड्रिकल हमारे पास ड्रम रहेगा जिसमें सारे के सारे करेक्टर्स एम्बोस्ड रहेंगे, उसी के बेसिस पे हम हर एक करेक्टर को प्रिंट करेंगे as a print mechanism. When the desired character for the selected position rotates around to the hammer line, the hammer hit the paper from behind and pushed it onto the ribbon. अगर हम बात करें मीन्स ये करता कैसे है, हमारे पास एक ड्रम रहेगा जिसमें सारे के सारे लेटर हमारे पास बने होंगे, राइट। एक हमारे पास प्रिंट हैमर रहेगा जैसे हमने चेन में देखा था, ये ड्रम हमारा रिवॉल्व करता रहेगा, मीन्स ये घूमता रहेगा घूमता रहेगा, और एक पेज हमारे पास बीच में रहेगा, मीन्स हैमर और ड्रम के बीच में एक पेज रहेगा, राइट। मीन्स सपोज अगर मुझे किसी भी लेटर को, सपोज ये मीन्स हैमर मेरा जो मूव करेगा वो इस पोजीशन से लेके यहाँ तक या लास्ट पोजीशन से मीन्स यहाँ से लेके इस पोर्शन तक रिवॉल्व करता रहेगा, मीन्स कभी इधर जाएगा या कभी इधर जाएगा। सपोज़ उसको कोई भी लेटर, सपोज़ हम इस लाइन में मान लेते हैं, इस लाइन में प्रिंट करना है, सपोज़ यहाँ पे हमारे इंस्टीट्यूट का नाम प्रिंट करना चाह रहा है, सबसे पहले यहाँ पे आएगा पी को प्रिंट करेगा, फिर आई को, फिर वी को, फिर ओ को, फिर टी को, एक्स वाई जेड। मीन्स ये हमारे पास जो हैमर होगा डायरेक्टली इस साइड से इस साइड मूव करता रहेगा, राइट। मीन्स ड्रम printers हमारे पास बेसिकली अलग अलग टाइप्स के होते हैं, लेकिन हम हम कैरेक्टर्स की बात करें तो हम कैरेक्टर्स में इस टाइप से प्रिंट करते हैं। आई थिंक आपको थोड़ा सा समझ आएगा। और जो ये ब्लैक कलर का आप देख रहे हो यहाँ पास इंक रिबन है जिसके थ्रू ही हमारे पास हर एक चीज़ पेज पे प्रिंट होके आती है। अगर हम ड्रम printers की बात करें, एक छोटा सा एग्जाम्पल कि ड्रम printers काम कैसे करते हैं, एक बार देख लेते हैं इसको भी। एक सेक्शन में जो आपने एक ड्रम Printer का एग्जांपल देखा, थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि इसमें हमारे पास ड्रम के हेड पे एक सेक्शन हमारे पास ऑलरेडी एम्बोस्ड था जो कि हमारे पास पेपर पे करेक्ट टाइम पे प्रिंट कर रहा है जब उसको प्रिंट करना है। सिमिलरली अगर हमारे पास ड्रम में करेक्टर्स होंगे तब भी वो सेम तरीके से ही प्रिंट करेगा। आई थिंक आपको समझ आएंगे सारी चीज़ें। अब हम नेक्स्ट कैटेगरी पे चलते हैं, that is our non impact printers. जैसे कि हमने इम्पैक्ट के बारे में बात की थी, इम्पैक्ट का मतलब क्या हो गया, किसी भी सरफेस पे मीन्स किसी भी पेज पे मैं किसी चीज़ को हिट कर रहा हूँ तब जाके वहाँ पे कुछ चीज़ मेरे पास प्रिंट होके आएगी। मीन्स सबसे बड़ी डिसएडवांटेज उस सेक्शन की क्या थी हमारे पास, जो printers हैं वो बहुत ज़्यादा नॉइजी होते हैं, लेकिन जो नॉन इम्पैक्ट printers हमारे पास होते हैं ये थोड़ा सा लेस नॉइजी होते हैं। मीन्स इसमें थोड़ा सा जो लाउडनेस होती है वो कम होती है। सबसे पहले नॉन इम्पैक्ट PRINTERS के बारे में जानते हैं। मीन्स ये PRINTERS हमारे पास किस टाइप के होते हैं? This does not mix means hit और इम्पैक्ट अ रिबन। मीन्स ये रिबन को हिट नहीं करते प्रिंट करने के लिए। नॉर्मली दे यूज लेज़र या xerographic, electrostatic, chemical, inkjet technologies. Means basically हमारे पास अलग अलग इसमें PRINTERS होते हैं जिसमें हमारे पास इंकजेट होता है, लेज़र होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक टेक्नोलॉजी या केमिकल का इस्तेमाल करके हम प्रिंट करते हैं। Non non impact printer are generally much quieter, means ये ज़्यादा वॉइस नहीं करते, ज़्यादा शोर शराबा नहीं करते। They are less likely to need maintenance और repairs than earlier impact printers. Means basically हमारे पास इम्पैक्ट PRINTERS थे, उसमें अगर हमारे पास एक बार सपोज़ कि एक भी कोई भी पिन हेड हमारे पास ख़राब हो जाती है तो उस कैरेक्टर को सही करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, नहीं तो इम्पैक्ट PRINTERS में वो कैरेक्टर कभी हम प्रिंट कर ही नहीं पाएंगे। तो मीन्स इम्पैक्ट PRINTER के केस में हमारे पास मेंटेनेंस थोड़ा सा ज़्यादा थी, लेकिन नॉन इम्पैक्ट PRINTERS के केस में हमारे पास मेंटेनेंस बहुत कम हो जाती है। अगर हम इसको हिंदी में पढ़ते हैं, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटिंग में प्रिंट हेड या कागज़ के माध्यम मध्य संपर्क नहीं होता है। इसमें लेज़र प्रिंटिंग द्वारा तकनीक की जाती है, इसलिए ये क्वालिटी हाई रहती है। मीन्स बेसिकली पेज और जो इंक रिबन होगा उसके बीच में हमारे पास डायरेक्टली कांटेक्ट नहीं रहेगा, राइट। अगर हमको प्रिंट करना होगा तो वो लेज़र टेक्नोलॉजी के थ्रू की जाती है। मीन्स लेज़र से हम एक हेड पे हिट करेंगे तब जाके डायरेक्टली वो पेज पे कुछ ना कुछ चीज़ें प्रिंट करेगा, राइट। सबसे पहले जो कैटेगरी हमारे पास नॉन इम्पैक्ट PRINTERS में है that is inkjet printer. Inkjet printers I think आपने बहुत सारी जगह देखे भी होंगे, जो कि कुछ इस टाइप का दिखता है। जैसे कि आप अपनी कभी फ़ोटो निकालने जाते हो तो मैक्सिमम प्लेसेस पे आप INKJET PRINTERS ही देखते हो। INKJET PRINTERS बेसिकली क्या होते हैं, InkJet printer creates an image by firing tiny droplets. Means वो क्या करता है, सपोज हमारे पास ये एक कार्टलेज होती है INKJET PRINTERS की जिसमें पूरी पूरी इंक फिल रहती है। यहाँ से हमारे पास इंक की ड्रॉपलेट्स निकलती है, जेट्स निकलते हैं, राइट। होगा क्या, जहाँ पे भी किसी भी लोकेशन पे अगर मुझको कोई प्रिंट करना है तो INKJET PRINTERS उस ही लोकेशन पे अपने इस कार्टलेज से सारी की सारी चीज़ों को हिट करेंगे। मीन्स वहाँ पे इंक लेके आएंगे। जहाँ जहाँ पे सिंपल मुझे प्रिंट करना है वहाँ वहाँ पे इस कार्टलेज के थ्रू मैं इंक को प्लेस करूँगा, right. The print head moves back to the forth. जैसे कि हमने DOT MATRIX PRINTER में देखा था कि हमारे पास जो पिन हेड था वो अपनी इस लोकेशन से लेके, मीन्स इस लोकेशन से लेके हमारे पास नेक्स्ट लोकेशन तक मूव कर रहा है। मीन्स पेज के लेफ्ट साइड से लेकर राइट साइड तक मूव करता है। सिमिलरली हमारे पास INKJET PRINTERS में भी ये इसी टाइप से मूव करता है।
As a document fed through a set of rulers. The complete image is built up from many small dots, a bit like pixel on a TV screen. Means basically जो प्रिंटिंग होती है, सपोज़ हमारे पास कोई भी पेज है, अगर मुझे यहाँ पे कोई चीज़ प्रिंट करनी है तो मीन्स बेसिकली होता तो डॉट, छोटे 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 डॉट्स होते हैं, लेकिन वो इतने पास डॉट्स होते हैं कि आपको लगता है कि मेरे पास जो इमेज है वो पूरी पूरी रेगुलर है। जैसे कि अब अगर आप अपना वीडियो भी फ़ोन में देख रहे हो तो आप जो आपके पास स्क्रीन है ये भी एक छोटे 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 डॉट से मिलके बनती है। मान लो कि एक डॉट हमारे पास ये है, एक डॉट हमारे पास ये है, एक डॉट हमारे पास ये है, एक डॉट हमारे पास ये है। जो छोटे वाली सबसे चीज़ है इसको हम क्या बोलते हैं, पिक्सल, राइट। मीन्स हर एक पिक्सल जब हमारी पूरी पूरी कंप्लीट हो जाती है उसी को हम क्या बोलते हैं, टीवी या फ़ोन की स्क्रीन। सिमिलरली जब हमारे पास इंकजेट जो PRINTERS हैं वो प्रिंट करता है, वो छोटे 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 ड्रॉपलेट्स को हीट करता है कि जो कि बहुत पास पास में होते हैं, वही सारे सारे मिलकर हमारे पास एक इमेज फॉर्मेशन को कंप्लीट करते हैं। आई थिंक आपको थोड़ा सा समझ आएगा INKJET PRINTERS कैसे होते हैं। फिर भी एक बार देखते हैं कि इंजन INKJET PRINTERS हमारे पास कैसे काम करते हैं। आई थिंक आपको थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन हुई होगी कि INKJET PRINTER कैसे काम करते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास कैटेगरी है that is laser printer. Laser printer जैसे आपको दिख रहा है, मीन्स आज की डेट में मैक्सिमम जो PRINTERS हैं हमारे पास वो सारे सारे LASER PRINTERS ही होते हैं। मीन्स अगर सपोज़ हमें कोई डॉक्यूमेंट निकालना है, कोई भी हमें लेटर निकालना है, तो वो हम LASER PRINTER के थ्रू ही करते हैं, क्योंकि ये हमें बेस्ट क्वालिटी देते हैं और थोड़ा सा चीप रेट पे भी हमारा PRINTER निकल जाता है। सपोज़ आप कभी भी किसी शॉप पे जाओगे, अगर आपको किसी चीज़ की ज़ीरॉक्स करानी है, फ़ोटो कॉपी करानी है, तो मैक्सिमम प्लेस पे हमारे पास LASER PRINTERS के थ्रू ही वो फ़ोटो कॉपीज़ एंड ऑल थिंग्स करते हैं। यहाँ पढ़ लेते हैं इसके बारे में। A laser printer is a popular type of personal computer printer जो कि हम घर पे भी रखते हैं, that uses a non impact technology, keys don't strike the paper. Photocopy technology, when a document is sent to the printer, a laser beam draws the document on a selenium coated drum using electrical charges. Means अगर इसके बारे में हम बात करें तो मीन्स LASER PRINTER का मतलब क्या हुआ, हमारे पास इसमें भी एक ड्रम रहेगा जो कि पॉजिटिव चार्ज रहेगा। जो हमारे पास PRINTER होगा इसके अंदर यहाँ पे एक रोलर होगा जो कि कुछ हमारा इस टाइप का दिखेगा जो कि पॉजिटिवली चार्ज होगा। Means drum is positively charge. जो हमारे पास एक हेड होगा जहाँ से हमारे पास लेज़र्स आएंगी सारी की सारी, राइट। मीन्स वो क्या करेंगी, हमारे सिंपल पॉजिटिव चार्ज को ही कैंसिल करेंगी। मीन्स जहाँ जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज होगा उसको कैंसिल कर देंगी, बाकी जो नेगेटिव प्लेसेस रह जाएंगे सिंपल वो हाईलाइटेड रह जाएंगे।
राइट। जो पेज होगा हमारा वो ऑब्वियसली पॉजिटिव चार्ज होगा, राइट। जैसे जैसे हमारा ये ड्रम घूमेगा, मीन्स ये वाला ड्रम घूमेगा हमारे पास, तो पेज पे सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे प्रिंट होना शुरू हो जाएंगी। मीन्स अगर सिंपल भाषा में बात करें कि हमारे पास इस ड्रम पे, राइट, कुछ ना कुछ इंक रहेंगी, इंक हमारे पास यहाँ पे प्लेस रहेंगी। जैसे जैसे हमारे पास लेज़र हिट करेगी, सिर्फ उस उस जगह को हिट करेगी जहाँ पे मुझे प्रिंटिंग करनी है, राइट, उस इस चीज़ को वहाँ से हाईलाइट कर देगी। जैसे ये रोलर घूमेगा, पेज आएगा मेरे पास, तो इस ड्रम पे सिर्फ वही वही चीज़ें रह जाएंगी जो जो मुझे प्रिंट करनी है, तो ऑटोमेटिकली पेज पे जाके वो वहाँ पे एम्बॉस हो जाती है, मीन्स वहाँ पे जाके प्रिंट हो जाएंगी, राइट। पेज हमारे पास यहाँ से जब मूव करता है लास्ट पार्ट पे टोनर, टोनर मतलब जो भी हमारे पास पेज पे प्रिंट हुआ है उसको हीट करके बिल्कुल मीन्स फिनिशिंग पे लेके आने की कोशिश करता है, ताकि जैसे हमारे पास जो प्रिंट आया अगर गलती से हमारा किसी भी कैरेक्टर पे हाथ लगता है तो वो गीला ना हो, मीन्स वो डायरेक्टली एकदम से सूख जाए। मीन्स कई बार आपने देखा होगा जो पहले PRINTERS होते थे, जैसे आप कोई प्रिंट निकालते हो विद इन अ सेकेंड अगर आप उस पर टच करते हो तो वहाँ से वो इंक, इंक हमारे पास मिसप्लेस हो जाती है, मीन्स वहाँ से वो थोड़ा सा वर्ड जो भी जिस पे आपने टच किया वो डिस्टॉर्ट हो जाता है। एक बार पढ़ लेते हैं। अ नेगेटिवली चार्ज टोनर में जो टोनर होगा वो टोनर होगा वो नेगेटिवली चार्ज होगा, is attracted to a positive image on the drum. Means positive हमारे पास सारे के सारे जो चार्ज रहेंगे वो सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज रहेंगे। And the toner is then attracted to the paper also positively charge. Means जो पेपर होगा वो भी हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज होगा, जैसे कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लिखा है। The final stage is flushing और हीटिंग जिसको बोलते हैं, मीन्स जो हमारे पास ये स्टेज रहेगी हमारे पास हीटिंग स्टेज है, which uses heat and pressure, pressure alone और light to cause the toner permanently adhere to the paper. Means इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी प्रिंटिंग हमारे पास हुई है इस ड्रम के थ्रू वो यहाँ पे जाके हीटअप हो जाए, जो कि पेज पे जाके बिल्कुल जम जाए, राइट। ऐसा ना हो कि पेज बाहर निकला और वहाँ से मेरे पास सारी की सारी जो भी प्रिंटिंग थी वो ख़राब हो जाए। I think आपको समझ आया होगा कि हमारे पास LASER PRINTER कैसे काम कर रहा है। एक बार LASER PRINTER को भी देख लेते हैं। मैं इस बेसिकली इसका इंटरनल आर्किटेक्चर तो नहीं दिखा पाएंगे, फिर भी बात देखते हैं कि कैसे प्रिंट करता है ये। I think हमने कई बार इस टाइप के PRINTERS को देखे होंगे कि कैसे ये प्रिंट निकालते हैं। नेक्स्ट जो सेक्शन हमारे पास है that is PLOTTER printers. अगर हम PLOTTER printers की बात करें कि, कि जब अभी जो भी हमने PRINTERS पढ़े हैं अब तक, मीन्स वो छोटे-छोटे पेजेस पे ही प्रिंट निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर आपको कोई एप्लीकेशन का प्रिंट निकालना है तो आप LASER PRINTER ये का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको सपोज़ कोई फ़ोटो का प्रिंट निकालना है तो आप अपने INKJET PRINTER का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन सपोज़ फॉर एग्जांपल अगर आपको अपने घर का एक मैप निकालना है, या आपको एक सिविल इंजीनियरिंग की एक डिज़ाइन निकालनी है, या आपको एक वॉलपेपर टाइप का बड़ा फ्रेम निकालना है, मीन्स एक पिक्चर निकालनी है जो वॉलपेपर साइज़ की हो, तो मीन्स आप किस Printer का इस्तेमाल करोगे उस केस के लिए? मीन्स उस केस के लिए हमारे पास PLOTTER PRINTERS का इस्तेमाल होता है। Means a plotter is a type of printer that completely focuses on drawing line art, means जो कि लाइन आर्ट पे काम करती है, जैसे कि हमारे पास आ, कोई सिविल इंजीनियरिंग का कैड कंप्यूटर एडिट ड्राइंग हो सकती है। मीन्स आपको किसी घर का नक्शा बनाना है, उस टाइप का हमारे पास एक डिज़ाइन के लिए PLOTTER Printer का इस्तेमाल करते हैं। या आपको कोई मैप प्रिंट करना है, मीन्स कोई भी नक्शा प्रिंट करना है, या किसी का चार्ट प्रिंट करना है, या कोई हमारे पास ग्राफिक्स भी प्रिंट करना है, तब भी हम PLOTTER Printer का इस्तेमाल करते हैं। मीन्स PLOTTER Printer हमारे पास कुछ इस टाइप से दिखते हैं, जैसे कि आज की डेट में अगर आप कभी फ्लेक्स प्रिंटिंग देखते हो तो वो भी प्लॉटर्स का ही इस्तेमाल करते हैं, राइट। आई थिंक आपको समझ आया होगा कि PLOTTER Printer कैसे काम कर रहे हैं। आज हमने मीन्स PRINTERS के बारे में सारी सारी चीज़ें देखी कि हमारे पास PRINTERS कौन-कौन से टाइप के हैं और कौन-कौन सा Printer किस किस तरह से काम करता है। आई थिंक आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है लेक्चर्स में तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you guys.